सामने हो मंजिल तो रास्ते ना मोड़ना, जो भी मन में हो सपना मत तोड़ना। कदम कदम पर मिलेगी मुश्किल आपको, बस सितारे छूने के लिए ज़मीन मत छोड़ना। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है बारह अक्टूबर और देखेंगे आज के पूरे बारह करेन्ट अफेयर्स क्वेश्चन, साथ ही हर क्वेश्चन से रिलेटेड आपको एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताऊंगा जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो आप इस पूरे वीडियो को दोस्तों बहुत ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिए। लास्ट में करेन्ट अफेयर्स की क्विज पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है, ठीक है। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, तो उस लिंक पे भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों वहाँ पे मैं Daily current affairs वीडियोस बनाता हूँ, उसको फ्री में आप देख सकते हैं। और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको इसी तरह की डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स वीडियोज़ मिलती रहे। दोस्तों प्लीज़ वीडियो लाइक जरूर किया करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है, उत्साहवर्धन बढ़ता है, और इस वीडियो को शेयर जरूर कर दें अपने सभी दोस्तों के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। भारत का पहला क्रिप्टो करेंसी एटीएम किस शहर में स्थापित किया गया है? दोस्तों भारत का पहला क्रिप्टो करेंसी एटीएम स्थापित किया गया है बेंगलुरु में, ठीक है। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। देखिए आपको बता दें कि बेंगलुरु के केम्प फोर्ट मॉल में वर्चुअल करेंसी एक्सचेंज यूनोकॉइन द्वारा क्रिप्टो करेंसी के लिए धन जमा करने और निकालने के लिए एक एटीएम स्थापित किया गया, ठीक है। तो बेंगलुरु में स्थापित हुआ है केम्प फोर्ट मॉल में। आपको बता दें कि इसमें जो यूज़र रहेगा अपने पंजीकृत नंबरों पर प्राप्त ओटीपी का उपयोग करके बिटकॉइन और एथेरियम जैसे मुद्राओं को खरीदने के लिए धन जमा कर सकते हैं और वापस पैसे लेने के लिए पहले यूनोकॉइन वेबसाइट पर अनुरोध किया जाना चाहिए, ठीक है। तो भारत का पहला क्रिप्टो करेंसी एटीएम किस शहर में स्थापित किया जाएगा? किया जाएगा बेंगलुरु में। अब यहाँ पे बात हो रही है बेंगलुरु की, तो बेंगलुरु बेंगलुरु से रिलेटेड भी बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आपको मैं बता देता हूँ, सबसे पहला क्वेश्चन पूछा जाता है रमन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारत का रमन अनुसंधान संस्थान स्थित कर्नाटक में, और भारत की सिलिकॉन वैली बेंगलुरु कर्नाटक को कहते हैं। पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र भी कहाँ स्थित है? बेंगलुरु में, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों अभी हाल ही में करेन्ट अफेयर्स का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बेंगलुरु से बनना है। देश का पहला इजरायल इनोवेशन सेंटर कहाँ खोला गया है? कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में, ठीक है। और कर्नाटक से एक और बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा था, बार बार पूछा था, कर्नाटक का लोक नृत्य क्या है? तो वो है यक्षगान, ठीक है। यक्षगान जो बहुत प्रसिद्ध लोक नृत्य कर्नाटक का है। बांदीपुर नेशनल पार्क ये कहाँ स्थित है? कर्नाटक में। और सबसे ऊंचा झरना जो है भारत का जोग, इसको गरसोप्पा भी कहते हैं, ये कर्नाटक में स्थित है। और कर्नाटक के जो वर्तमान में गवर्नर है वो है वाजूभाई वाला, सीएम है एच डी कुमार स्वामी, ठीक है दोस्तों। तो ये सारे आपको फैक्ट इस क्वेश्चन से रिलेटेड इतने मिल गए जो आपके एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं। और डेली आप मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स की वीडियो जरूर देखा करें, समय लिखा कर। इसी तरह मैं आपको करेन्ट अफेयर्स के साथ साथ जीके वाला जो सेक्शन है दोस्तों वो भी आपका कंप्लीट करा दूँगा गारंटी के साथ, बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, ठीक है। आपका हंड्रेड परसेंट सिलेबस कवर हो जाएगा जीके का, इसके अलावा आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो ज़रूर देखा करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। चलिए अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति पुरस्कार किसने जीता है? दोस्तों ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति पुरस्कार जीत लिया है सुहेल एफ टंडन, यानी ऑप्शन बी। आपको बता दें सामाजिक उद्यमी सुहेल एफ टंडन ने खेल के विकास में उनके योगदान के लिए अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के खेल और सक्रिय सोसाइटी आयोग का अनुदान पुरस्कार जीते हैं। सुहेल बता दें कि स्पोर्ट्स डेवलपमेंट संस्थापक और मार्था फेरेल फाउंडेशन के कार्यकारी निदेशक हैं, ठीक है। आपको बता दें पच्चीस हज़ार अमेरिकी डॉलर की कीमत या अनुदान दुनिया भर के विभिन्न क्षेत्रों में सभी कार्यक्रमों के लिए प्रभावी खेल चलाने वाले जमीनी संगठनों को दिया जाता है। और पुरस्कार समारोह में ओलंपिक के दौरान ब्यूनस आयर्स में एक्शन फोरम आयोजित किया गया था, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की, तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के बारे में आपको जानना चाहिए क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा था अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना कब हुई थी? तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना हुई थी दोस्तों 1894 में, ठीक है, 1894 में स्थापना हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है दोस्तों ये है लोसाने स्विट्जरलैंड में। कहाँ पे? स्विट्जरलैंड लोसाने, ठीक है, लोसाने में। ये आपको याद रखना है, ये हेडक्वार्टर कई बार पूछ लेता है, ठीक है दोस्तों। तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति पुरस्कार किसने जीत लिया है? सुहेल एफ टंडन, यानी ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको बता दें कि भारतीय ओलंपिक परिषद की स्थापना कब हुई थी, तो भारतीय ओलंपिक परिषद की स्थापना हुई थी 1924 में। ये भी आपको याद रखना है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक के साथ साथ। और इसके जो प्रथम अध्यक्ष थे वो थे सर जे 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 टाटा, ठीक है, सर जे जे टाटा भारतीय ओलंपिक परिषद के प्रथम अध्यक्ष थे। और आपको बता दें कि आधुनिक ओलंपिक खेलों का प्रारंभ कब हुआ था? 1896 में, और एथेंस में हुआ था, बैरोन पियरे डे कुबार्टिन के प्रयासों से हुआ था। और प्रत्येक चार वर्षों बाद ओलंपिक खेलों का आयोजन होता है। अगला ओलंपिक खेल कहाँ पे होगा? जापान की राजधानी टोक्यो में, ठीक है। नेक्स्ट जो ओलंपिक है जापान की राजधानी टोक्यो में होगा। ये आपको फैक्ट याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के शाही लीची को जीआई टैग प्राप्त हुआ है? ये जीआई टैग क्या है? यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशन, यानी भौगोलिक संकेत। हाल ही में बिहार के मुजफ्फरपुर में शाही लीची को जीआई टैग प्राप्त हुआ, ठीक है। आपको बता दें कि एक वर्ष के लिए बड़े प्रयासों के बाद अब बिहार की मुजफ्फरपुर की जो शाही लीची उसको आधिकारिक मान्यता मिल गई है। इसे भौगोलिक संकेत, इंग्लिश में बोलते हैं जीआई को, जियोग्राफिकल इंडिकेशन हिंदी में भौगोलिक संकेत प्राप्त हो गया है। आपको बता दें कि बिहार की मीठा, गुदेदार और रसदार लीची अधिकतर मुजफ्फरपुर और पूर्वी चंपारण, वैशाली, समस्तीपुर और बेगूसराय जिलों में के आसपास उगाई जाती है। जीआई पंजीकरण बिहार के लिवी लीची ग्रोवर एसोसिएशन के नाम पर किया गया है, जिन्होंने टैग के लिए आवेदन किया था। यहाँ पे आपको कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट बता देते हैं दोस्तों जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको बता दें कि भारत में जीआई टैग प्राप्त करने वाला पहला उत्पाद था 2004 में दार्जिलिंग की चाय, ठीक है, असम में दार्जिलिंग की चाय। और भारत में कुल 325 उत्पाद हैं जो इस टैग से प्राप्त करता है। सॉरी दोस्तों मैं असम बोल दिया हूँ, दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में आता है, ठीक है, दार्जिलिंग यानी पश्चिम बंगाल की चाय।
और आपको बता दें कि महाराष्ट्र के हाल ही में भी महाराष्ट्र के अल्फांसो आम को हाल ही में भौगोलिक संकेत दिया गया, ठीक है। महाराष्ट्र के अल्फांसो आमों को भी जो है ये दिया गया जियोग्राफिकल इंडिकेशन, ठीक है। तो हाल ही में किस राज्य के शाही लीची को जीआई टैग प्राप्त हुआ है? क्या प्राप्त हुआ है? बिहार मुजफ्फरपुर की शाही लीची को। यहाँ पे बिहार की बात करें तो बिहार की जो कैपिटल है आप सबको पता ही है, सिंपल है, पटना है। सीएम है नीतीश कुमार, डिप्टी सीएम है सुशील कुमार मोदी, गवर्नर याद रखिएगा लालजी टंडन है। उसके अलावा जो पटना है उसका प्राचीन नाम क्या था? ऐतिहासिक नाम था मगध। और जो पाटली बिहार की राजधानी पटना है, इसका सॉरी दोस्तों बिहार का प्राचीन नाम है, ऐतिहासिक नाम है मगध, और पटना का ऐतिहासिक नाम है पाटलिपुत्र, ठीक है। पटना का ऐतिहासिक नाम है पाटलिपुत्र, ये आपको फैक्ट याद रखना है। तो हाल ही में किस राज्य के शाही लीची को जीआई टैग प्राप्त हुआ है? बिहार के मुजफ्फरपुर में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, इस वर्ष के लाइफ टाइम अचीवमेंट हृदयनाथ पुरस्कार के लिए किसे नामित किया गया है? तो इस वर्ष के हृदयनाथ लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार के लिए नामित किया गया है खय्याम। ऑप्शन सी आपको बता दें, खय्याम के नाम से प्रसिद्ध राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता संगीत निदेशक मोहम्मद जहूर खय्याम हाशमी को, ठीक है, मोहम्मद जहूर खय्याम हाशमी को इस वर्ष के लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए हृदयनाथ पुरस्कार के लिए नामित किया गया है। आपको बता दें, हृदय कला द्वारा स्थापित इस पुरस्कार में एक लाख रुपए का नगद पुरस्कार और एक स्मृति चिन्ह शामिल है और उन्हें सीएम जो है महाराष्ट्र के देवेंद्र फडणवीस द्वारा सम्मानित किया जाएगा। आपको बता दें कि हृदयनाथ महान संगीतकार दीनानाथ मंगेशकर के सभी बच्चों, महान संगीत महान मंगेशकर गायक बहनों लता मंगेशकर, आशा, उषा और मीना के एकमात्र और सबसे छोटे भाई हैं, ठीक है, हृदयनाथ। तो इस वर्ष के लाइफ टाइम अचीवमेंट हृदयनाथ पुरस्कार से किसे नामित किया गया है? यह नामित किया गया मोहम्मद जहूर खयाम हाशमी, जो कि इनको खयाम के नाम से भी प्रसिद्ध हैं, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक रिपोर्ट 2018 में भारत को कौन सा स्थान मिला है इसमें? दोस्तों वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक रिपोर्ट 2018 में भारत को इसमें स्थान मिला है फिफ्टी एट्थ, अंठावनवा, ठीक है। आपको बता दें विश्व आर्थिक मंच ने वैश्विक प्रतिस्पर्धा रिपोर्ट 2018 जारी की है। रिपोर्ट के अनुसार भारत ने वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2018 में भारत ने पाँच स्थान की बढ़त के साथ अंठावनवें स्थान पर आ, सबसे अधिक प्रतिस्पर्धी अर्थव्यवस्था का स्थान प्राप्त किया है। भारत ने जी ट्वेंटी देशों के बीच सबसे अधिक लाभ प्राप्त किया है। सूचकांक में आपको बता दें एक सौ चालीस देश शामिल है और ये राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धात्मक को मापता है। आपको बता दें दोस्तों कि इसमें जो सूचकांक में शीर्ष फाइव टॉप फाइव कंट्रीज हैं, फर्स्ट नंबर पर याद रखिएगा अमेरिका है, सेकंड नंबर पर है सिंगापुर, थर्ड नंबर पर है जर्मनी, फोर्थ नंबर पर स्विट्जरलैंड और फिफ्थ नंबर पर जापान। सबसे महत्वपूर्ण है अमेरिका याद रखिएगा जो टॉप पर है और भारत का इसमें रैंक याद रखिएगा, दो चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। तो भारत को इसमें अंठावनवा और टॉप पर है अमेरिका। इसके अलावा भी हाल ही में कुछ और जो है रिपोर्ट इंडेक्स जारी किए गए हैं, मैंने आपको बताया भी है। तो आपको क्या पता है कि अभी हाल ही में वैश्विक हंगर इंडेक्स में, ठीक है, वर्ल्ड हंगर हंगर इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान मिला है, अभी हाल ही में जारी किया गया है और ये प्राप्त हुआ 103। भारत हंगर इंडेक्स में 103 नंबर पर है। एच डी I यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। एच डी I में ये आपको याद रखना, एच डी I विश्व विकास सूचकांक में ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो इसमें भारत का स्थान है वन थर्टी, एक सौ तीसवां स्थान है। ठीक है, मानव विकास सूचकांक में, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में 130 नंबर पर है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। और वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक रिपोर्ट दो अठारह में अंठावनवा। इंडेक्स रिलेटेड अक्सर एक क्वेश्चन पक्का पूछा जाता है। अगला बारहवां एशिया यूरोप मीटिंग शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? ये शुरू हुआ दोस्तों बेल्जियम ब्रुसेल्स में। ठीक है, ब्रुसेल्स बेल्जियम में। आपको बता दें कि जो है उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने बारहवें एशिया यूरोप मीटिंग शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए ब्रुसेल्स बेल्जियम पहुंचे हैं। श्री नायडू दो दिवसीय शिखर सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व करेंगे। इस वर्ष के असेम शिखर सम्मेलन का विषय क्या है? Global partners for global challenges. ठीक है, global partners for global challenges. दो हज़ार अठारह के लिए असम का एजेंडा कनेक्टिविटी, व्यापार और निवेश, सतत विकास, जलवायु परिवर्तन, आतंकवाद, प्रवासन, समुद्री सुरक्षा और साइबर स्पेस संबंधित मुद्दों को प्राथमिकता देना है। बात करें बेल्जियम की राजधानी है सिटी ऑफ ब्रुसेल्स, मुद्रा है यूरो। ठीक है, तो बारहवां एशिया यूरोप मीटिंग शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? बेल्जियम ब्रुसेल्स में, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य देश का पहला धुआं मुक्त राज्य बन गया है? दोस्तों देश का पहला धुआं मुक्त राज्य बन गया है केरल, ऑप्शन डी। सार्वजनिक क्षेत्र की तेल कंपनियों के 100 परसेंट एल पी जी प्रवेश के साथ केरल देश का पहला धुआं मुक्त राज्य बनने जा रहा है। राज्य के ज़्यादातर गांव, आपको बता दें, कस्बों और शहरों में इस लक्ष्य को लगभग हासिल कर लिया है। और कोच्चि, कोझिकोड और कोल्लम में तीन बोटलिंग संयंत्रों के साथ एलपीजी को 308 वितरकों के माध्यम से 49.79 लाख ग्राहकों तक पहुंचा, पहुंचाया जा रहा है। ठीक है, तो कौन सा राज्य देश का पहला धुआं मुक्त राज्य बन गया? केरल। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, कनाडा मनोरंजन कनाडा मनोरंजन के लिए गांजा वैध करने वाला किस देश के बाद दुनिया का दूसरा देश बन गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी उरुग्वे। ठीक है, उरुग्वे। आपको बता दें कनाडा मनोरंजन के लिए गांजा वैध करने वाला उरुग्वे के बाद दुनिया का दूसरा देश बन गया। इस कानून के तहत एक वयस्क सार्वजनिक जगह पर अपने साथ 30 ग्राम गांजा रख सकता है और इससे ज़्यादा रखने पर उसे पाँच साल की सज़ा हो सकती है। अगला क्वेश्चन है, नेपाल में राजशाही व्यवस्था खत्म होने के कितने साल बाद सरकार ने राजमुकुट, राजदंड और राज तलवार को सार्वजनिक कर दिया है? दस साल बाद, ऑप्शन बी करेक्ट है। देखिए नेपाल में राजशाही व्यवस्था खत्म हो गई है और दस साल बाद सरकार ने राजमुकुट, राजदंड और राज तलवार को सार्वजनिक कर दिया। सरकार ने बताया कि इस राजमुकुट में सात सौ हीरे, दो हज़ार से अधिक मोती, रूबी और बहुमूल्य पत्थर लगे हुए हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, निम्न में से किस राज्य में सुरंग के अंदर रेलवे स्टेशन बनाया जाएगा जो देश में इस तरह का पहला स्टेशन होगा? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश। ठीक है, आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश में सुरंग के अंदर रेलवे स्टेशन बनाया जाएगा जो देश में इस तरह का पहला स्टेशन होगा और हिमाचल प्रदेश के केलांग में बनने वाला स्टेशन समुद्र तल से तीन हज़ार मीटर की ऊंचाई पर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वेल्सपन समूह के किस चेयरमैन ने सत्रह अक्टूबर दो हज़ार अठारह को उद्योग संगठन एसोचैम के प्रेसिडेंट का पदभार ग्रहण कर लिया है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बालकृष्ण गोयनका, ऑप्शन बी। देखिए आपको बता दें वेलस्पन समूह के चेयरमैन जो है बालकृष्ण गोयनका ने सत्रह अक्टूबर दो अठारह को उद्योग संगठन एसोचैम के प्रेसिडेंट का पदभार ग्रहण कर लिया है। गोयनका से पहले मोनेट इस्पात एंड एनर्जी के चेयरमैन और प्रबंधक संदीप जजोदिया एसोचैम के प्रेसिडेंट थे। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उद्योग संगठन एसोचैम के प्रेसिडेंट का पदभार किसने ग्रहण कर लिया? Balkrishna Goenka, option B. Next question देख लेते हैं। आरबीआई ने किस बैंक के एमडी और सीईओ राणा कपूर का कार्यकाल बढ़ाने से इनकार कर दिया है? यस बैंक। ठीक है, देखिए आरबीआई ने यस बैंक के एमडी और सीईओ राणा कपूर का कार्यकाल बढ़ाने से इनकार कर दिया और बैंक को फरवरी एक फरवरी दो हज़ार उन्नीस तक नया प्रमुख नियुक्त करने का निर्देश दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने 16 अक्टूबर दो हज़ार अठारह को विश्व के सबसे बड़े मानव रहित परिवहन ड्रोन का सफल परीक्षण किया है? चीन, ऑप्शन है। ठीक है, देखिए चीन ने 16 अक्टूबर को 2018 को विश्व के सबसे बड़े मानव रहित परिवहन ड्रोन का सफल परीक्षण किया। यह परिवहन ड्रोन डेढ़ टन टन तक भार ढो सकता है। ठीक है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ठीक है, अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा, सुल्तान जोहेर कप जूनियर हॉकी खिताब किस देश ने जीता है? ये जीत लिया ब्रिटेन ने। ऑप्शन सी राइट था, सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या बहुत महत्वपूर्ण है। दो हज़ार अठारह का मैन बुकर पुरस्कार किसने जीता है? पूरे डिटेल के साथ लिखिएगा आप लोग, एक लाइन में लिख के फुर्सत हो जाते हैं। मैं जब आपको पूरी जानकारी डिटेल में बताता हूँ तो आपको डिटेल में लिखना चाहिए ताकि आपको चीज़ें याद रहे, ताकि आपको एग्जाम में गलती ना करे दोस्तों। ठीक है, मैन बुकर पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी, इससे पहले किसको मिला था, अभी किसको मिला है, कौन से नोबेल के लिए मिला, सारी जानकारी आप लिखेंगे। ठीक है, यदि आप डेली देखते हैं करेन्ट अफेयर्स तो प्लीज़ जरूर लिखिए। चलिए तो वीडियो लाइक कर दें, शेयर कर दें दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। उसके अलावा यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे आएगा एंड स्क्रीन में जरूर देख लें। और मैंने बनाया है जनवरी से लेकर दोस्तों अक्टूबर तक top hundred current affairs question यहाँ पे प्ले होगा, आप जरूर देख लें एंड स्क्रीन में भी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।